हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है प्रियंका और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है magnet brains Hindi medium पर। Magnet brains Hindi medium पर आपको मिलते हैं सिक्स से ट्वेल्थ क्लास तक के सभी विषयों के हाई क्वालिटी कंटेंट। इसके साथ ही magnet brains Hindi medium आपको प्रोवाइड कराता है ना सिर्फ सीबीएसई बोर्ड बल्कि अदर स्टेट्स बोर्ड जैसे कि UP board, MP board, Delhi board, bihar board, Rajasthan board जैसे बोर्ड्स के भी फुल्ली ऑर्गेनाइज कोर्सेज। और ये सभी कोर्सेज आपको मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, मतलब कि आपको इसके लिए किसी भी तरह की कोई भी पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं होती है। अगर आप हमसे ई नोट्स और ई बुक्स भी लेना चाहते हैं तो उसके लिंक भी आपको नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए इसी जानकारी के साथ शुरू करते हैं आज की क्लास। और आज हम क्या पढ़ने वाले हैं तो देखो भाई, आज हम पढ़ने वाले हैं हमारा पाठ दस जिसका नाम है chumbakon dwara manoranjan. हम इस पाठ का पाठ परिचय कर चुके हैं और थोड़ी बहुत चीज़ें इस पाठ के बारे में जान चुके हैं। जैसे कि हमने एक कहानी पढ़ी थी जिसमें हमने जाना था कि जो चुंबक होती है उसका नाम मैग्नेट कैसे पड़ा है ना। किसी मैग्नस नाम के गडरिये ने, जो कि प्राचीन यूनान में रहा करता था, उसने क्या किया था, एक बार उसने देखा कि उसकी जो लो छड़ी थी जिसमें आगे का पार्ट जो था वो किसका था, लोहे का था, वो वहाँ की चट्टानों से चिपक गया। और जब बाद में निकाला गया, उस चट्टानों के बारे में जाना गया तो पता चला कि उसमें ऐसे कुछ गुण थे जो कुछ धातुओं को अपनी तरफ क्या करती थी, आकर्षित करती थी। और क्योंकि वो मैग्नस ने ढूंढा था इसलिए उन चट्टानों को नाम दे दिया गया मैग्नेटाइट। और क्योंकि चुंबक उसी मैग्नेटाइट से बना होता है इसलिए चुंबक का नाम हो गया मैग्नेट, मतलब कि मतलब कि हिंदी में चुंबक, इंग्लिश में मैग्नेट। ओके, ठीक है। अब ये मैग्नेटाइट से अगर हम चुंबक शब्द को रिलेट करें तो क्या हो रहा है, नहीं हो रहा ना। तो बात इसीलिए बार बार मैं मैग्नेट को बता रही हूँ क्योंकि हमने मैग्ने-, मैग्नेटाइट चट्टान का तो पढ़ लिया, लेकिन वो चुंबक से कैसे रिलेट हो रहा है, कहीं से भी नहीं हो रहा। इसलिए ये बताना ज़रूरी है कि मैग्नेटाइट से ही मैग्नेट ब-, वर्ड बना और फिर मैग्नेट वर्ड को हिंदी में जब ट्रांसलेट किया गया तो उसको चुंबक नाम दिया गया। ओके, तो फिर उसके बाद हमने ये भी जाना कि वो तो क्या है, वो प्राकृतिक चुंब-, चुंबक का रूप है, है ना। अगर हम बात करें कृत्रिम चुंबक की तो लोहे का प्रयोग करके उसके बाद कृत्रिम चुंबक बनाए जाते हैं जो कई सारी आकृति और आकार के होते हैं, जिन्हें हम लास्ट क्लास में पढ़ चुके हैं। उम्मीद है आपने यहाँ तक सारी चीज़ें बहुत अच्छे से समझ ली हैं। और आज हम जिस टॉपिक पे बात करने वाले हैं उस टॉपिक का नाम है चुंबकीय तथा अचुंबकीय पदार्थ।
मतलब कि आज हम इस टॉपिक पे बात करेंगे कि कुछ पदार्थ जो होते हैं वो कैसे होते हैं, वो चुंबकीय होते हैं और कुछ पदार्थ जो होते हैं अचुंबकीय होते हैं। लेकिन ऐसे कौन से पदार्थ होते हैं जिनको हम चुंबकीय पदार्थ कहेंगे और ऐसे कौन से पदार्थ होंगे जिनको हम अचुंबकीय पदार्थ कहेंगे, ठीक है। तो आज हम इसी टॉपिक पे बात करने वाले हैं। तो चलो भाई, मैं टॉपिक को करने वाली हूँ शुरू, लेकिन उससे पहले फटाफट से वीडियो को कर दो जल्दी से लाइक और हाँ, अपने सभी दोस्तों को शेयर करना मत भूलना, क्योंकि ये बहुत प्यारा सा चैप्टर है भाई। हम इस चैप्टर में यहाँ तक कि अपना खुद का चुंबक बनाना भी सीखेंगे, लेकिन वो आगे वाले टॉपिक्स में। लेकिन अगर आप यहाँ पे एक एक टॉपिक छोड़ते जाओगे ना तो आपको बहुत सारी चीज़ें समझ नहीं आएंगी और सिर्फ आपको क्या, आपके दोस्तों को भी नहीं समझ में आएंगी। तो जल्दी जल्दी से अपने सारे बेस्ट फ्रेंड्स को भेज दो, ताकि वो भी बोले कि यार ये फ्रेंड मेरा बेस्ट फ्रेंड है, क्योंकि ये मेरी पढ़ने में भी हेल्प करता है और हर चीज़ में हेल्प करता है। तो चलो जल्दी जल्दी से बिना टाइम वेस्ट किए अपने सभी दोस्तों को शेयर करो और हाँ, लाइक करके जाना, ओके। और आना भी है वापस, शेयर करने के बाद वहीं नहीं बैठ जाना है। तो चलो भाई, मैं चल रही हूँ टॉपिक के, की तरफ, आप लोग भी जल्दी से आओ, ठीक है। अब हम बात करते हैं किसकी, चुंबकीय और अचुंबकीय पदार्थों की। तो देखो, चुंबक कुछ पदार्थों को आकर्षित करता है, जबकि कुछ पदार्थ चुंबक की ओर आकर्षित नहीं होते। अब हम देखेंगे अगर हमारे पास चुंबक हो, ठीक है, अगर आपके हाथ में या आपके घर पे या आपके आसपास कहीं भी अगर आपके पास चुंबक है या आप लेके आते हो, ठीक है। अब मेरे पास मान लो मैं लेके आई चुंबक, अब मैं क्या करूँगी, मैं चुंबक से, क्योंकि बचपन में तो यार ऐसे ही करते थे, बचपन में क्या होता था ना, मेरे पास चुंबक आती थी ना तो मैं हर चीज़ पे उसे चिपका चिपका के देखती थी और मैं ये पता लगाती थी कौन सी चीज़ चिपकती है, कौन सी चीज़ नहीं चिपकती है। और आपने भी ऐसा बहुत किया होगा, जिससे चिपकती है उसके साथ बार बार उसे निकालना, फिर चिपकाना, फिर निकालना, फिर चिपकाना, ऐसे करते होगे। और साथ ही साथ आप ऐसा भी करते होगे, देखते होगे किस चीज़ में चिपक रही है, किस में नहीं चिपक रही है ना। बहुत मज़ा आता है इस गेम में। तो क्या है कि जो चुंबक होती है वो कुछ पदार्थों को अपनी तरफ आकर्षित तो करती है, मतलब कुछ पदार्थ उससे क्या हो जाते हैं, चिपक जाते हैं, लेकिन वहीं कुछ पदार्थ जो होते हैं वो उससे नहीं चिपकते, मतलब उससे आकर्षित नहीं होते। जैसे कि आपने बचपन में करके देखा होगा, तो ऐसा होता होगा, कुछ ही पदार्थ हैं जो चिपक रहे हैं, कुछ नहीं चिपक रहे। तो ये कैसे पदार्थ हैं? तो जो पदार्थ चुंबक की ओर आकर्षित होते हैं, मतलब जो उससे चिपक जाते हैं, आकर्षित हो जाते हैं, उनको हम कहते हैं क्या, चुंबकीय पदार्थ। क्या कहते हैं उनको हम? उनको हम चुंबकीय पदार्थ कहते हैं। जैसे कि लोहा, निकिल और कोबाल्ट। तो सिर्फ लोहा ही एक ऐसी चीज नहीं है, इसके साथ साथ दो और धातु हैं जो चुंबक से आकर्षित होती हैं। मतलब ये तीनों ही पदार्थ कैसे हैं? ये तीनों ही धातुएं चुंबकीय पदार्थ हैं। ठीक है, क्लियर। अब थोड़ा सा अचुंबकीय को भी जान लें। तो जो पदार्थ चुंबक की ओर आकर्षित नहीं होते, जस्ट इसका उल्टा कि जो पदार्थ चुंबक से आकर्षित ही नहीं हो रहे उन्हीं को हम क्या कह देंगे? उन्हीं को हम अचुंबकीय पदार्थ कहते हैं। अब यहाँ पे जैसे हम लिख सकते हैं लकड़ी, कपड़ा, है ना, और क्या ले लें, कांच, ठीक है। तो ये सारी चीजें क्या हैं? ये लोहे से, मतलब सॉरी चुंबक से नहीं चिपकती, तो ये सब क्या है? अचुंबकीय पदार्थ हैं। क्लियर है यहां तक भाई? कोई दिक्कत नहीं। चुंबकीय समझ आया, अचुंबकीय समझ आया। अब एक प्रश्न भी बन सकता है आपके लिए, चुंबकीय तथा अचुंबकीय पदार्थों में अंतर बताइए। तो कुछ नहीं करना है, यही तो लिखना है। पहला पॉइंट, जो पदार्थ चुंबकीय और आकर्षित होते हैं उन्हें हम चुंबकीय पदार्थ कहते हैं, और अचुंबकीय में लिख देंगे जो पदार्थ चुंबक से आकर्षित नहीं होते हैं उन्हें अचुंबकीय पदार्थ कहते हैं। दूसरे पॉइंट में दोनों के उदाहरण लिख दीजिए, सिंपल सा बन जाएगा, है ना। कितना सिंपल है ना ये आंसर बनाना। तो देखो ऐसे ही हमें हर क्वेश्चन के आंसर, हम हर टॉपिक में ना ये भी ढूंढते रहा करो कि यार इसमें से कैसा क्वेश्चन बन सकता है, इसमें से क्या इंपॉर्टेंट हो सकता है, ऐसी चीज़ें ध्यान दे करके पढ़ा करो, ठीक है। अब देखो भाई आ जाती है हमारे पास क्रियाकलाप नंबर सेकंड। इसमें क्या कहा है, तो देखो आइए मैग्नस की भांति भ्रमण करें। अब मैग्नस जो था वो एक गडरिया था, पहाड़ों पे अपनी भेड़ बकरी लेकर के जाता था चराने, है ना। तो वो कभी इधर वाले पहाड़ पे चला गया, कभी इधर वाले पहाड़ पे चला गया, घूमता रहता था। तो ये कह रहे हैं कि एक काम करो, मैग्नस की तरह आप भी भ्रमण करो। और इस बार हम क्या करेंगे, हम केवल चुंबक तथा लोहे की स्थितियों को बदल देंगे। अब गडरिये की छड़ी के सिरे पर एक चुंबक होगा। अब बस उन्हें क्या करना है, उन्होंने बोला आप खुद मैग्नस बन जाओ और एक काम करो, एक डंडा लेकर के उसके ऊपर ना एक चुंबक को चिपका लो या फिर बांध लो या कुछ भी कर दो, चिपका लो, ठीक है। अब क्या करना है, हम किसी हॉकी स्टिक, भ्रमण छड़ी या क्रिकेट के विकेट के साथ एक छोटे से चुंबक को टेप या गोंद की सहायता से चिपका सकते हैं। तो आप किसी भी, आपके पास जो भी कोई डंडी वंडी हो, आप ऐसा कर सकते हो, ठीक है।
अब क्या करना है, आइए अब हम विद्यालय के खेल के मैदान में मैग्नस भ्रमण पर चलें। अब आपको स्कूल के खेल के मैदान में या अपने घर पे भी आप आसपास क्या कर सकते हो, मैग्नस की तरह भ्रमण पे चल दोगे। अब जब आप जाओगे तो क्या होगा, हमारी मैग्नस छड़ी विद्यालय के मैदान से क्या-क्या वस्तुएं उठाती है, कक्षा के कमरे से ये किन वस्तुओं को उठाती है। अब अगर आप ये क्रियाकलाप स्कूल में कर रहे हो तो आपने विद्यालय का जो ग्राउंड था वहाँ पे किस किस चीज़ों को उसने अपनी छड़ी से उठाया, किस किस चीज़ को मतलब अपनी तरफ आकर्षित किया, और आपकी क्लास में किस किस चीज़ों को उसने आकर्षित किया, ये सब आपको एक सारणी बना करके लिखना है। ठीक है, अपने पास पड़ोस से दैनिक जीवन में काम आने वाली विभिन्न वस्तुओं को एकत्रित कीजिए। ठीक है, अब आपको सिर्फ क्लास, विद्यालय वहीं पे नहीं, अपने आस पड़ोस में भी देखना है और आपके दैनिक जीवन में, डेली लाइफ में जो चीज़ें काम आती हैं उन सभी चीज़ों को क्या करना है, इकट्ठा कर लेना है, एकत्रित कर लेना है। फिर जो मैग्नस छड़ी है इससे इनकी जांच कीजिए और फिर वही चीज़ें आपको क्या करना है, उन सामान के साथ करनी है। उस सामान पे आप अपनी मैग्नस छड़ी को घुमा करके देखिए और देखिए कितनी चीज़ों से चिपक जाती है। आप एक चुंबक भी ले सकते हैं, इन वस्तुओं को चुंबक से छुएं और देखें कि कौन-कौन सी वस्तुएं इससे चिपकती हैं। अपनी नोटबुक में सारणी की भांति एक सारणी बनाइए तथा अपने प्रेक्षण अंकित कीजिए। अब आपको क्या करना है, जो जो चीज़ें आप अगर छड़ी से नहीं काम हो रहा है तो एक चुंबक भी ले सकते हो, हाथ से ऐसे ऐसे उसके आसपास ले जा करके देख सकते हो कि कौन-कौन सी चीज़ें उससे आकर्षित हो रही हैं, कौन-कौन सी उससे आकर्षित नहीं हो रही। अब आपको एक सारणी बनानी है, जिस जिस चीज़ों को आपने वहाँ पे इकट्ठा किया है तो आप उससे चिपका के देखते हो तो वो चिपक रहा है कि नहीं चिपक रहा है, ये ऐसे आपको बताना है। ठीक है, अब देखो आगे क्या बोल रहे हैं, अभी शायद आगे हमको भी एक सारणी आने वाली है जिसे हम भरेंगे। ठीक, सारणी का अंतिम कॉलम देखिए तथा उन वस्तुओं के नाम लिखिए जो चुंबक के द्वारा आकर्षित होती है। अब उन पदार्थों की सूची बनाइए जिनसे ये वस्तुएं बनी हुई हैं। क्या कोई ऐसा सर्वनिष्ठ पदार्थ है जो चुंबक के द्वारा आकर्षित होने वाली सभी वस्तुओं में विद्यमान है? बताओ क्या होगा। <coughs> देखें आगे, तो ये है हमारी वो सारणी। ठीक है, क्या बोला, चुंबक के द्वारा आकर्षित होने वाली वस्तु का हमें यहाँ पर पता लगाना है। यहाँ है वस्तु का नाम, यहाँ है वो पदार्थ जिसकी वस्तु बनी हुई है, कपड़े की, प्लास्टिक की, एल्यूमिनियम की, लकड़ी की, कांच, लोहा, अन्य कोई। और यहाँ पे है मैग्नस छड़ी या फिर चुंबक, उसके द्वारा वो आकर्षित होती है या नहीं होती, तो हाँ नहीं में लिखना है। अब जैसे इन्होंने पहला बोला लोहे की गेंद, किससे बनी है, लोहा। और लोहा क्या है, धातु, वैसे धातु यहाँ पे दिया नहीं है ऑप्शन में, तो हम धातु नहीं लिखेंगे, यहाँ पे लोहा दिया है तो लोहा ही रहेगा। और क्या ये चिपकेगा? तो हाँ ये चिपकेगा, मतलब आकर्षित होगा। फिर है स्केल, और ये स्केल किसका है? ये स्केल है प्लास्टिक का, तो प्लास्टिक लिखा। क्या ये मैग्नेट छड़ी या फिर चुंबक से आकर्षित होगा? तो ये आकर्षित नहीं होगा। फिर ये बोल रहे हैं जूता, और जूता किसका बना होता है? चमड़े का। अब चमड़ा आकर्षित होगा क्या? तो चमड़ा आकर्षित नहीं होगा। ठीक है, नेक्स्ट हम क्या ले लें? तो नेक्स्ट हम ले लेते हैं ग्लास। ठीक है, किसका ग्लास? कांच का, तो ये भी नहीं होगा। अब अगर हम यहाँ पे कोई भी ऐसा पदार्थ लें जिसमें थोड़ा बहुत लोहा मिला हुआ है, ठीक है, कोई भी ऐसी चीज़, कोई टेबल की बात करें जो धातु की हो, या फिर किसी किसी भी ऐसी चीज़ की, अब स्केल में लोहे का भी स्केल आता है, धातु का स्केल है ना, तो हम देखेंगे कि जितनी भी हम धातु वाली चीज़ें लेंगे और जो सभी आकर्षित हो रही हैं उन सभी में थोड़ी ही, भले ही थोड़ी मात्रा में क्यों ना, लेकिन उसमें लोहा ज़रूर मिला होगा। क्या मिला होगा? लोहा ज़रूर मिला होगा। तो लोहा एक ऐसा पदार्थ है जो उन सभी वस्तुओं में उपस्थित रहता है थोड़ी बहुत मात्रा में, जो आकर्षित होती है चुंबक के द्वारा। ठीक है, ओके, ये देखना है क्या आपको कि मैं क्लियर कर दूं? आगे बढ़ें। चलो अब देखो, एक प्रश्न आता है हमारे पास, और एक प्रश्न क्या आता है कि एक दर्जी था और वो कमीज में बटन टाँक रहा था। दर्जी कमीज में बटन लगा रहा था शर्ट में, उसके हाथ से सुई फिसलकर फर्श पर गिर गई। अब उसके हाथ से क्या हुआ कि बूढ़ा था, हाथ से एकदम से क्या हुआ, फिसल गई सुई। अब सुई तो कितनी बारीक छोटी पतली होती है, क्या आप सुई ढूंढने में दर्जी की सहायता कर सकते हो? अब उसके यहाँ का फर्श ऐसा था जिसमें वो आसानी से मिल भी नहीं रही थी, थोड़ा सा शाम का टाइम भी हो रहा था, है ना, इतना ज़्यादा उजाला भी नहीं था। तो अब हम, उन्होंने बोला एक काम करो, दादाजी को तो दिखाई नहीं देगा, है ना, उस दर्जी को, तो एक काम करो आप सुई ढूंढने में उनकी मदद कर दो। तो हम कैसे मदद करेंगे उनकी, बताओ? उनको सुई बहुत जल्दी चाहिए, है ना, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगाना है हमें, क्योंकि वो शर्ट पे बटन टाँक रहे हैं, उनको टाँकना है। तो बताओ हम कैसे ढूंढेंगे? किसी बच्चे के पास है उपाय इसका? जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि क्या हो सकता है इसका उपाय।
दो सेकंड का टाइम है आपके पास, बिल्कुल आप बता सकते हो। और जो बच्चे ऐसे हैं जो हमसे अभी जुड़े हैं या फिर बाद में जुड़े हैं तो बेटा आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो ताकि कोई भी जब न्यू नोटिफिकेशन आए ना, और हाँ बेल आइकन को टैप कर देना जिससे न्यू नोटिफिकेशन आएगा तो आपको अपडेट मिल जाएगी। ओके, और जिन बच्चों ने अभी तक वीडियो लाइक नहीं किया है तो उनको वीडियो को लाइक भी करना है। चलें आंसर देखें, बताया आपने कुछ? चलो भैया मैं ही बता देती हूँ। तो देखो इन्होंने बोला क्या आप सुई ढूंढने में दर्जी की सहायता कर सकते हो, तो मैं बोलूँगी बिल्कुल हाँ कर सकती हूँ। हम दर्जी को चुंबक का सुझाव देंगे, या तो हम खुद ही चुंबक से ढूंढ लेंगे या फिर हम दर्जी को बोलेंगे कि आप एक काम करो, आप चुंबक की मदद से उस सुई को ढूंढो, क्योंकि सुई लोहे की होती है, चुंबक की सहायता से लोहे की छोटी से छोटी वस्तु को भी ढूंढा जा सकता है, क्योंकि वो उस चुंबक से चिपक जाएगी और हमको आसानी से मिल जाएगी। ठीक है, ओके। चलो अब देखो हमारे पास एक और क्रियाकलाप आती है। क्रियाकलाप नंबर तीन क्या कहता है कि किसी चुंबक को रेत अथवा मिट्टी में रगड़ो। कोई चुंबक ले लो, उसको रेत में ले जाकर बहुत देर तक रगड़ लो, फिर मिट्टी में भी रगड़ लो। ठीक है, अब क्या होगा, चुंबक को बाहर निकालें, क्या चुंबक के साथ कुछ रेत अथवा मिट्टी के कण चिपक गए हैं? अब आप देखोगे कि उस चुंबक में बहुत सारे मिट्टी के कण चिपके हुए हैं, जिसे रेत से रगड़ा है उसमें रेत के कण बहुत सारे चिपके हुए हैं। फिर आप क्या करोगे, अब इन रेत अथवा मिट्टी के कणों को हटाने के लिए चुंबक को आराम से हिलाएं। अब जब आप आराम से उसको हिलाओगे और उसमें से वो बाकी के कण जो चिपके हुए हैं उन्हें हटाओगे, क्या कुछ कण अब भी चिपके हुए हैं? उसके बाद भी आप देखोगे कि उसमें कुछ ना कुछ कण चिपके हुए हैं। जैसे चुंबक यहाँ पे दी गई है चित्र में, अब यहाँ पर क्या है, ए वाली स्थिति देखोगे तो इसमें पर्याप्त लोहे के बुरादे के साथ यहाँ पर लोहा का, लोहे का पतला पतला बुरादा देखिए कैसे चिपका हुआ है यहाँ पर, और उसके बाद कुछ बुरादे के साथ, जब उसमें से क्या किया, बहुत कम बुरादा है, और यहाँ पर बिना बुरादे के साथ कुछ ऐसी चुंबक दिखाई देती है। ये मिट्टी से उठाए गए लोहे के छोटे टुकड़े हो सकते हैं। और ये क्या होते हैं, मिट्टी के अंदर जो छोटे-छोटे पदार्थ लोहे के होते हैं, ये उन्हीं के बहुत छोटे-छोटे टुकड़े होते हैं जो इस पर क्या हो जाते हैं, चिपक जाते हैं। इस प्रकार के क्रियाकलाप द्वारा हम ये ज्ञात कर सकते हैं कि क्या किसी स्थान की रेत अथवा मिट्टी में लोह कण विद्यमान हैं या फिर नहीं है। तो इस क्रियाकलाप को हम कहीं भी कर सकते हैं और पता लगा सकते हैं कि उस मिट्टी में या उस रेत में लोहे के कण हैं कि नहीं हैं, इस बात का पता हम कर सकते हैं। ठीक है, अब देखो क्या करना है, अपने घर के पास स्कूल में अथवा अवकाश के दिनों में भ्रमण किए गए स्थानों पर इस क्रियाकलाप को करने का प्रयास कीजिए। अब आप एक चुंबक लेकर के कई सारी जगह कर सकते हो, घर के पास भी, स्कूल में भी। अगर आप अवकाश के दिनों में कहीं जा रहे हो, नानी के घर, दादी के घर, बुआ के घर, मामा के घर, जहाँ भी जा रहे हो तो वहाँ पर भी आप ऐसा कर सकते हो इस क्रियाकलाप को। क्या चुंबक से चिपके लोहे के बुरादे की तस्वीर चित्र में दर्शाए गए किसी प्रकरण जैसी है? और आपको ये भी बताना है कि क्या वो जो आपकी तस्वीर, मतलब चुंबक को जब आप निकालते हो और देखते हो तो क्या वो कुछ इस प्रकार से दिखाई देती है? ठीक है, आपने जो भी ज्ञात किया है उसकी क्या करनी है, एक सारणी बनानी है ऐसी, और यहाँ पर लिखते चले जाना है। अब देखो यहाँ पे आपको क्या करना है, स्थान का नाम दिया है बस्ती, कस्बा, शहर, गांव, जिस भी जगह आप जा रहे हो। अगर आप अपने नानी के घर जाते हो और नानी का घर किसी शहर में है तो शहर का नाम यहाँ लिखोगे। फिर उसके बाद क्या आपको चुंबक से चिपका लोहे का बुरादा मिला, तो बहुत अधिक मिला है तो यहाँ बहुत अधिक लिखोगे, बहुत कम मिला है अगर ऐसा तो बहुत कम लिखोगे, और बिल्कुल नहीं मिला तो ऐसा अगर मिलता है आपको चुंबक तो आप लिखोगे बिल्कुल नहीं। देखो तीन स्थितियाँ आ सकती है, या तो बहुत अधिक मिलेगा और या फिर बहुत कम मिलेगा और या फिर बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। आपकी चुंबक इनमें से किसकी तरह दिखाई दे रही है आपको यहाँ पर लिखना पड़ेगा। ठीक है, इसी तरह से अगर आप एक दो जगह और जाते हो, अपना घर भी आप तो अपने घर के यहाँ पे लिखोगे किस सिटी में है उसका नाम लिखोगे, फिर अपने घर की स्थिति बहुत ज़्यादा मिल रहा है, बहुत कम मिल रहा है, क्या मिल रहा है, और इसी तरीके से सारणी को आगे बढ़ा सकते हो। ठीक है, आगे समझ इस क्रियाकलाप में क्या करना है कि नहीं आया? इससे क्या पता चलेगा? इससे पता चलेगा कि आपके आसपास की जो मिट्टी है उसमें लोहे की कितनी मात्रा है। ठीक है, और इसी के साथ हमारा पहला टॉपिक चुंबकीय तथा अचुंबकीय पदार्थ वाला यहाँ पर खत्म हो जाता है। उम्मीद है कि आप सबको ये टॉपिक बहुत बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा और सारी चीज़ें एकदम क्लियर हो गई होंगी। अब हम अपनी नेक्स्ट क्लास में इसका नेक्स्ट टॉपिक करेंगे, तो आगे आने वाली सभी क्लासेस के लिए और इसी तरह के और अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए जुड़े रहिए Magnet Brains के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन के साथ। Magnet Brains है इंडिया का number 100% free online education platform. अगर आप हमसे ई नोट्स और ई बुक्स भी लेना चाहते हैं तो उसके लिंक भी आपको नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इसी के साथ हमारे पास हैं आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज जो कि यहाँ स्क्रीन पर दिखाए जा रहे हैं। जैसे कि बात करें CBSE board, Delhi board, bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, Vedic maths, crash course और स्पोकन इंग्लिश। और ये सभी टॉप कोर्सेज आपको मिलते हैं हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ इंग्लिश और हिंदी दोनों ही मीडियम में। साथ ही इन कोर्सेज के लिए आपको किसी तरह का कोई पेमेंट नहीं करना पड़ता, कोई सब्सक्रिप्शन नहीं लेना पड़ता, क्योंकि ये सभी टॉप कोर्सेज आपको उपलब्ध कराए जाते हैं 100% फ्री ऑफ कॉस्ट।
अगर आप हमसे अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी जुड़ना चाहते हैं तो आप हमें फॉलो कर सकते हैं फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर, ट्विटर पर और टेलीग्राम पर भी। तो अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।